दर्शकों, हरिओम, जय श्री राम। आप सभी ने आचार्य चाणक्य का नाम तो सुना ही होगा। आचार्य चाणक्य ने जीवन के हर क्षेत्र के बारे में अपने विचार प्रकट किए हैं। राजनीति के क्षेत्र में तो आप सभी शायद जानते ही होंगे। इसके अलावा उन्होंने अपने धर्म ग्रंथों के बारे में, ज्योतिष के बारे में अपने विचार दिए हैं और लोगों को इसके लिए बहुत ही लाभान्वित भी किया है। आज हम उनके इसी कड़ी में उनके उन विचारों को सुनेंगे जो उन्होंने दिए हैं कि बारह महीनों में janm lene wale जो जातक हैं, जो बालक हैं, उनका भाग्य कैसा होता है, उनका स्वभाव कैसा होता है। और ये जो उन्होंने फलादेश दिया है वो दिया है हिंदी मास के अनुसार। तो आइए हम आचार्य चाणक्य के उन विचारों को सुन करके फलीभूत होते हैं। पहला चैत्र मास, क्योंकि हमारा जो देसी महीने हैं, देसी साल है, उसका पहला जो महीना होता है वो चैत्र मास होता है। तो चैत्र मास से शुरू करते हैं। तो चैत्र मास में उत्पन्न बालक क्रोधी, अहंकारी, दर्शनीय, शुभकर्मी, लाल नेत्रों वाला, सदैव स्त्रियों के वशीभूत रहने वाला होता है। नंबर दो, वैशाख मास। वैशाख मास में उत्पन्न व्यक्ति धनवान, भोगी, सुंदर चित्त वाला, सुंदर नेत्रों वाला और स्त्रियों का भक्त होता है। नंबर तीन, ज्येष्ठ मास। ज्येष्ठ मास में जन्मे जातक धनवान, दीर्घायु व प्रतिभावान होते हैं। नंबर चार, आषाढ़ मास। आषाढ़ मास में janm lene wale जातक पुत्र पौत्रों से युक्त होते हैं, धर्मात्मा होते हैं, धन नाश के कारण दुखी भी होते हैं, सुंदर और अल्प सुख प्राप्त करने वाले होते हैं। नंबर पाँच, श्रावण मास। श्रावण मास में janm lene वाला व्यक्ति सुख दुख का मिश्रण, अर्थात सुखी भी होगा, दुखी भी होगा, लाभ हानि में चित्त रखने वाला, स्थूल शरीर वाला और रूपवान होता है। नंबर छः, भाद्रपद मास। भाद्रपद में जो बालक जन्म लेता है वह दुर्बल, धनवान, स्त्री सुख संपन्न और सब जनों में श्रेष्ठ व्यक्ति होता है। नंबर सात, आश्विन मास।
आश्विन मास में उत्पन्न होने वाले बालक जातक या व्यक्ति विद्वान, धनवान, मंत्रियों के मित्र, लेखक, कवि, धन धान्य से परिपूर्ण, यशस्वी व ऐश्वर्य भोगने वाले होते हैं। नंबर आठ, कार्तिक मास। जो कार्तिक मास में उत्पन्न होते हैं वह सुकर्मा, धनवान, कामी, क्रय विक्रय कार्य के माहिर और प्रेमी होते हैं। नंबर नौ, मार्गशीर्ष। इस महीने में जन्म लेने वाले जातक या व्यक्ति सुशील, परोपकारी, साधु संतों के मार्ग पर चलने वाले, उदार हृदय के स्वामी होते हैं। नंबर दस, पौष मास। इस मास में जन्म लेने वाले व्यक्ति परमार्थ भावना युक्त, पितृधनहीन, कपटमय जीवन, धन का अपव्यय करने वाले, दुबले पतले इंसान होते हैं। नंबर ग्यारह, माघ मास। इस मास के अंतर्गत जन्म लेने वाले मनुष्य योगाभ्यासी, तांत्रिक, आचार्य और अपने बुद्धि बल से शत्रु का विनाश करने वाले निष्पापी होते हैं। नंबर बारह, फाल्गुन मास। इस मास में जन्म लेने वाले जातक गौरवपूर्ण, दूसरों का उपकार करने वाले, धन और विद्या सुख से संपन्न और विदेश भ्रमण करने वाले होते हैं। तो इस प्रकार दर्शकों, मुख्य मुख्य बातें आचार्य चाणक्य ने जो बताई हैं वो मैंने आपके सामने पेश की हैं। यदि आपको लगता है कि ये जो बातें आचार्य जी ने बताई हैं ये आपके जीवन पर जिस भी मास में आपका जन्म हुआ है उसमें सही सटीक बैठती हैं, और यदि आप ये चाहते हैं आने वाली वीडियो जो अलग-अलग विषयों पर महापुरुषों की जीवनी के बारे में, महापुरुषों के विचारों के बारे में आपके सामने आते रहें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अन्य को भी शेयर करें। धन्यवाद।